एक गरीब बाप के लिए बेटे का तोहफा। एक शहर में एक गरीब के घर में एक बच्चा पैदा हुआ। उसको पालने में वह गरीब बाप कड़ा परिश्रम करता था, लेकिन उस बच्चे की जब वह चार साल का था, उसकी किडनी खराब हो गई। तो उस गरीब बाप ने अपने बच्चे को बचाने के लिए अपनी एक किडनी दे दी और उसे बचा लिया। वो बच्चा धीरे धीरे बड़ा होने लगा और बड़े से बड़े कॉलेज में पढ़ने के लिए अपने बाप से पच्चीस लाख रुपए की मांग करने लगा। उसके बाप ने अपने बेटे से कहा, देख बेटा, मेरे पास इतना पैसा नहीं है, मैं तुझे उस बड़े से कॉलेज में इतनी बड़ी रकम देकर पढ़ा नहीं सकता, तू यहीं कहीं सरकारी कॉलेज में पढ़ाई कर ले। यह सुनकर उसका बेटा बोला, आप कैसे बाप हो, मैं पढ़ाई करना चाहता हूँ और आप मुझे पैसे देने के लिए मना कर रहे हो। मेरे सारे दोस्त उस कॉलेज में पढ़ने के लिए जा रहे हैं। मैं अगर किसी और के घर पैदा होता तो वो मुझे पढ़ाने के लिए अपनी एक किडनी बेच देता, पर मुझे पढ़ाई करने के लिए ज़रूर भेजता। यह बात सुनकर उसका बाप ज़मीन पर बैठ गया और थोड़ी देर बाद वो घर से निकलकर चला गया। फिर वो अपने घर को गिरवी रख कर पच्चीस लाख रुपए लाकर अपने बेटे को उस बड़े से कॉलेज में पढ़ने के लिए भेजा। बेटा पढ़ाई करके चार साल बाद घर लौट कर आया। फिर उसके पिता ने उससे बोला, बेटा, मैंने तुम्हारे लिए यह घर गिरवी रखा था, अब तुम आ गए हो तो इसको जल्दी से कर्ज मुक्त कर दो ताकि अपना घर फिर से अपना हो जाए। तब बेटा बोला, घर को कर्ज मुक्त करना मेरी जिम्मेदारी नहीं है, कर्ज आपने लिया है, आप ही चुकाएं, मुझे पढ़ाना आपका फर्ज था। यह सुनकर उसकी आँखें भर आई और कर्ज ना चुका पाने के कारण घर भी नीलाम हो गया और अब वो अपने बेटे के साथ एक किराए के मकान में रहने लगे। फिर थोड़े दिनों के बाद उसके बेटे की शादी हो गई। बहू और बेटे को पिताजी का साथ रहना बिल्कुल पसंद नहीं था, इसलिए वो अपने पिताजी से कहने लगा, पिताजी, हमको थोड़ा फ्रीडम चाहिए, इसलिए आप अपना अलग इंतज़ाम कर लीजिए। मैंने आपके लिए वृद्धाश्रम देख रखा है, उसमें आपको कोई परेशानी नहीं होगी। मैं आपको वहाँ रोज़ मिलने के लिए आऊँगा। यह सुनकर उसके पिता की आँखों में आँसू आ गए। उसके पिता ने अपने बहू और बेटे की खुशी के लिए घर छोड़कर जाने लगे और जाते हुए कहने लगे, अब मेरा बेटा बड़ा हो गया और एक गरीब बाप के लिए बेटे का इससे अच्छा तोहफा क्या होगा।
दोस्तों माँ बाप ने बच्चों को पौधों की तरह सींच कर बड़ा किया और आज जब बच्चे बड़े हो गए तो माँ बाप की सेवा करने के बजाय उन्हें वृद्धाश्रम भेज रहे हैं। आप ही बताइए कि माँ बाप को वृद्धाश्रम भेजना कहाँ की समझदारी है। धन्यवाद।